तो दोस्तों मैं आपसे इस वीडियो में BSc Multimedia Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि BSc Multimedia Course क्या होता है। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि बीएससी मल्टीमीडिया का कोर्स क्या होता है, इसमें किस प्रकार के सब्जेक्ट होते हैं, यह कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है, इस कोर्स का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और अंत में दोस्तों मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो यह सारी बातों को आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे BSc Multimedia Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। और दोस्तों अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उन्हें भी एक बार जाकर ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप में से कई स्टूडेंट्स का ये डाउट होता है कि BSc Multimedia का कोर्स क्या होता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि BSc Multimedia Course एक अंडर ग्रेजुएट कोर्स है, जो कि इस कोर्स को जो स्टूडेंट्स होते हैं वो 12th की क्लास को पास करने के बाद ही कर सकते हैं। बीएससी का मतलब होता है बैचलर ऑफ साइंस। तो बीएससी मल्टीमीडिया के कोर्स को आजकल कई सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जो इस कोर्स को करवाते हैं। तो इस कोर्स के माध्यम से आपको डिज़ाइनिंग के क्षेत्र में काफ़ी अच्छी जानकारी आपको मिल जाती है, क्योंकि यह एक क्रिएटिव कोर्स है। इस कोर्स में आपको इनोवेशन, ग्राफिक, एनिमेशंस सब आपको मिल जाएगा। इसमें आपको video editing techniques, visual effects और एनिमेशन से जुड़ी चीज़ें आपको पढ़ाई जाएंगी। अभी आपसे मैं कोर्स ड्यूरेशन के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यह कोर्स आखिर कितने वर्ष का कोर्स होता है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि BSc Multimedia का कोर्स 3 वर्ष का कोर्स होता है और इस कोर्स में आपको सेमेस्टर सिस्टम के बेस के ऊपर आपको इस कोर्स को पूरा करवाया जाता है। और इस कोर्स में कुल 6 सेमेस्टर होते हैं, जो कि आपको एक साल में 2 सेमेस्टर्स को पूरा करवा दिया जाता है। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप बीएससी मल्टीमीडिया के कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप टेक्सचरिंग आर्टिस्ट बन सकते हो, आप फ्लैश डिज़ाइनर भी आप बन सकते हो, इसके अलावा आप ग्राफिक डिज़ाइनर भी आप बन सकते हो। तो जैसा अब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको किस सेक्टर में जॉब मिल सकती है। अभी आपसे मैं सब्जेक्ट्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि बीएससी मल्टीमीडिया के कोर्स में आप किस प्रकार के सब्जेक्ट्स आप स्टडी करते हो। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप इस कोर्स में art and creativity, audio production, computer fundamentals, HTML basics, communication technology, 2D animations etcetera subjects आप इस कोर्स के दौरान आप स्टडी करते हो। और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि कई यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेज के सिलेबस के हिसाब से जो जो सब्जेक्ट हैं वो डिफरेंट भी हो सकते हैं। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और एडमिशन प्रोसेस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि आप इस कोर्स में किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपसे बात करना चाहता हूं एलिजिबिलिटी की। इस कोर्स की एलिजिबिलिटी है कि आपको 12th की क्लास आपको पास करनी होगी। और अगर बात करें एडमिशन प्रोसेस की तो 12th की क्लास को पास करने के बाद आपको एंट्रेंस एग्जाम को क्लियर करना होगा। एंट्रेंस एग्जाम के क्लियर करने के बाद ही आपको कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना, फिर भी आप किसी प्राइवेट कॉलेज में अपने 12th के मेरिट के बेस के ऊपर आप कॉलेज में डायरेक्ट एडमिशन भी ले सकते हो। तो दोस्तों, अभी मैंने आपसे इस वीडियो में BSc Multimedia के कोर्स के बारे में आपसे मैंने डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी प्राप्त हुई होगी और आपका जो डाउट होगा इस कोर्स के रिगार्डिंग वो क्लियर हो चुका होगा। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें भी एक बार जाकर ज़रूर देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों, अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी? अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।